नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics verma. तो दोस्तों हमारा आज का जो वीडियो है वो है कि इस कार्ड के अंदर जो हमारा Free DTH का कार्ड होता है, इसके अंदर जो Transistor होते हैं ये क्या काम करते हैं और इनके ख़राब होने से आपके जो DTH है उसके अंदर क्या problem आएगी। तो देखिए, पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हर कार्ड के अंदर आपको ये Transistor ज़रूर मिलेंगे। Transistor का जो नंबर होता है दोस्तों वो होता है 8550। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ रहता है S, या तो SS लिखा होगा 8550, या आपका इसके अंदर कई नंबर होते हैं। आगे आपका देखिए इसके अंदर लिखा हुआ है SS 8550। ये देखिए मैं पास से दिखा देता हूँ क्योंकि पास से जो है एकदम साफ दिखाई देगा। ये देखिए SS 8550 इसके अंदर Transistor लगा हुआ है। तो दोस्तों इनके ख़राब होने से इसके अंदर क्या दिक्कत आती है कि देखिए, जब हमारे कार्ड को हम ऑटो स्कैन करते हैं तो दोस्तों इसके अंदर आधे चैनल जो होते हैं वो हमारे horizontal होते हैं और आधे चैनल जो होते हैं वो vertical होते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, horizontal channel जो है वो अलग सप्लाई पे चलते हैं। आप कभी भी यहाँ पर वोल्टेज चेक करना मीटर लगा के, तो यहाँ पर क्या होगा कि आधे चैनल पे जो वोल्टेज है वो अलग आएगी और आधे चैनल पे जो वोल्टेज होगी वो अलग आएगी, यानी कि horizontal और vertical channel की अलग अलग वोल्टेज होती है। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, अगर इन दोनों में से एक भी Transistor ख़राब होगा, अगर ये Transistor ख़राब होगा तो जैसे कि आपके horizontal या vertical channel में से कोई भी एक चैनल नहीं आएंगे, तो उसके अंदर खाली एक ही साइड के चैनल आएंगे, या तो horizontal आएंगे या vertical आएंगे। अगर आपने LNB भी चेक कर लिया, क्योंकि इस केस के अंदर क्या होता है दोस्तों, हमारी जो कभी कभी LNB भी ख़राब हो जाती है, क्योंकि LNB जो होती है दोस्तों हमारी वो 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक पे ऑपरेट करती है। और कभी कभी ये होता है कि उसके अंदर कुछ ऐसा सर्किट ख़राब हो जाता है जिसके अंदर कि या तो 24 वोल्ट से वो चालू रहे या 12 वोल्ट से चालू रहे। तो एक तो हमारा हो जाता है LNB के अंदर। अगर LNB सही है तब हमारे जो है दोस्तों इन Transistor के अंदर से कोई एक Transistor ख़राब होता है, जिसकी वजह से हमारा जो सेटअप बॉक्स है वो पूरे चैनल स्कैन नहीं करता। तो यहाँ पर देखिए 3 डायोड लगे हुए हैं M7, ये हमारे देखिए 3 डायोड हैं और ये 2 Transistor हैं। इन सबको आप चेंज कर लें और चेंज करने से जो है आपकी problem जो है दोस्तों सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि ये दो जो दोस्तों डायोड और जो Transistor लगे हुए हैं इनके अंदर ये सबसे ज़्यादा problem आती है कि या तो हमारे horizontal channel नहीं आएंगे या vertical channel नहीं आएंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि दोस्तों मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा। तो देखिए दोस्तों, अब मैं दिखाता हूँ इस Transistor के आपका जो है प्रैक्टिकल करके ये कैसे काम करता है और इस Transistor से हमारे सिग्नल में क्या problem आती है। तो यहाँ पर देखिए वोल्टेज आपको दिखाई दे रही होगी 22.54 के आसपास आ रही है। Transistor देखिए हमारे दोनों लगे हुए हैं और जो मल्टीमीटर है मैंने देखिए सिग्नल वाली लीड पे लगाया हुआ है, जो हमारा मल्टीमीटर है जहाँ पर हमारी LNB की वोल्टेज जाती है। और देखिए हमारा जो चैनल है वो 8.1 लगा हुआ है, यानी कि 81 चैनल लगा हुआ है हमारा, तो यही चैनल है। अब देखिए मैं अब क्या करता हूँ, इसके अंदर से एक Transistor को निकाल देता हूँ। तो Transistor निकालते ही यहाँ पर वोल्टेज कम हो जाएगी और जो हमारा यहाँ पर जो चैनल चल रहा है वो चला जाएगा, यानी कि हमारी वोल्टेज कम हो जाएगी तो हमारा horizontal या vertical कोई सा भी चैनल जो है इसमें से चले जाएंगे। तो अब देखिए मैं इसकी पहले पावर सप्लाई को निकाल देता हूँ।
और अब देखिए इस वाले Transistor को मैं निकाल लेता हूँ। अभी यहाँ पर वोल्टेज आपको 22 दिखाई दे रही थी, लेकिन Transistor निकालने के बाद आप वोल्टेज देखना इसके अंदर कितनी होगी। तो मैं Transistor को पहले निकाल लेता हूँ और फिर आपको वोल्टेज दिखाता हूँ इसके अंदर। तो देखिए मैंने जो है Transistor को बाहर निकाल लिया है। अब देखिए मैं एक बार जो है आपको पास से दिखा देता हूँ। इसके अंदर देखिए जो Transistor है वो ओपन हो चुका है। ये देखिए यहाँ पर अब Transistor नहीं है। वोल्टेज जो है आपने चेक करी थी, यहाँ पर जो है 81 नंबर का जो चैनल चल रहा था यहाँ पर 22 वोल्टेज आ रही थी, लेकिन Transistor निकालते ही यहाँ पर अब वोल्टेज देखना कितनी हो जाएगी। तो देखा आपने, मैंने जैसे ही Transistor को निकाल दिया तो यहाँ पर वोल्टेज हो गई हमारी 18.47 या 43 के आसपास। तो इस तरीके से जो हमारे Transistor ख़राब होने से जो है हमारे जो आधे चैनल ही आएंगे, हम चाहे कितना भी स्कैन कर ले उसके अंदर प्रॉपर चैनल नहीं आएंगे। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना।